जिस तरीके से 2020 चल रहा है, लेकिन आज भी 2002, 2008, 2010 की भर्तियाँ लटकी पड़ी हैं। ऐसे में प्रदेश में नौकरी और नियुक्तियों का सवाल है और लगता है कि अब अदालतें भी उलझ कर रह गई हैं। सवाल यह है कि भर्तियों को अदालत जाने से रोका कैसे जाए।
देखिए, अदालतें उलझ के कम रह गई, हाथी के पांव में सबका पांव।
जी।
आज जो एपेक्स कोर्ट है भारत का, सर्वोच्च <clears throat> न्यायालय है, उसने जो टिप्पणी की ना, वो मूलतः ये बताती है कि न्यायपालिका आजिज आ गई ये भर्ती से जुड़े मामलात को सुनते सुनते। इसीलिए उन्होंने कहा एक कल्चर बन गया है, जहाँ देखो वहाँ मुकदमा, जहाँ देखो वहाँ मुकदमा, जिसको देखो वो मुकदमा कर रहा, कि सिंगल बेंच के, डबल बेंच के, खंडपीठ के, उपखंडपीठ, high court, supreme court, review petition, modification petition, SLP, कोई उपबंध छूटा नहीं कानून का जो उत्तर प्रदेश में भर्तियों के लिए इस्तेमाल हो गया। कानून के तरकश में जितने भी तीर हैं, उत्तर प्रदेश की 15, 20, 25 भर्ती पिछले डेढ़ दशक की जितनी है, वो सब वो उन तीरों से घायल होकर यत्र तत्र अदालतों में करा रही हैं।
बिल्कुल।
और दसियों बीसियों लाख बच्चा जो है, नौजवान जो है, वो स्तब्ध है, निशब्द है, और हर बार उम्मीद की एक हल्की सी किरण पाने के लिए एक टुकड़ा खेत का और गिरवी रख के इलाहाबाद या दिल्ली आ जाता है मुकदमा की तारीख पर।
जी।
इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा, हम तो ये बात बहुत समय से कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने आज कही तो मुझे लगा इस पर चर्चा करनी चाहिए। मैं इस चर्चा में न तो इस अधिकार पर कोई सवाल उठाने के लिए आया हूँ कि आदमी को न्यायिक उपायों का इस्तेमाल करने का जो संवैधानिक अधिकार है उसका स्वागत है, उस पर कोई सवाल नहीं। मैं तो बिल्कुल अलग मुद्दे पर आज बात करने आया हूँ। मैं सारे विद्वान साथियों से आज ये समझने की कोशिश करूँगा कि भाई अगर यही अनंत काल तक कल्चर चलता रहा तो 2007 की भर्ती भी कोर्ट में है, 2019 की भर्ती भी कोर्ट में है और 20 की भी कोर्ट में है। ठीक, अब टाइम आप जोड़ लीजिए, 7 से लेके 2020 तक सारी भर्तियाँ कोर्ट में हैं।
अगर यही चलन चलता रहा तो उत्तर प्रदेश को सरकारी काम करने वाले कर्मचारी, चाहे वो अध्यापक हो, बीडीओ हो, आबकारी सिपाही हो, किसी भी स्तर के कर्मचारी हो, वो कहां से मिलेंगे? क्या उनके लिए जापान से भर्ती होगी? हॉलैंड वाले भर्ती करके भेजेंगे जहाज से? चाइना वाले भेजने, चाइना से तो अब चलो लड़ाई हो गई, अमेरिका वाले भेजेंगे, ये सूडान से आएंगे, क्या करेंगे? अगर यही चलता रहेगा अनंत काल तक तो समाधान का बिंदु कहां से मिलेगा? दो लाख से ज्यादा, मेरी बात को फिर सुनिए, दो लाख से ज्यादा उत्तर प्रदेश की बेसिक शिक्षा के स्कूलों में अध्यापकों की रिक्तियां हैं और भर्ती कोई किसी की होने नहीं दे रहा। वो कह रहा सिंगल बेंच लो, डबल बेंच, डबल बेंच लो सुप्रीम कोर्ट, आओ जी ठोको ताल, और दे मुकदमा, दे मुकदमा, दे मुकदमा, एक से निपटे दूसरी, दूसरे से निपटो तीसरी, तीसरे से निपटो चौथी। लगता है एक लिस्ट बना ली है कि भाई हमको इसमें सात सौ मुकदमे करने हैं इस भर्ती में, तो एक एक करके करेंगे, चलो आओ, ताकि चौदह सौ दिन तो कहीं गई नहीं।
बिल्कुल नहीं।
कितनी भी जल्दी अदालतें काम करें युद्ध स्तर पर, रोबोट भी बन जाए रजिस्ट्रार ऑफिसेस, तब भी बोले जी इस भर्ती में ये क्यों है, ये क्यों लिखा है, अरे राजाज्ञा क्यों है, फलाना क्यों है, ढिकाना क्यों है। और सौ मुकदमे उनहत्तर हजार में हाई कोर्ट में मेरे ख्याल से अब तक पैंतीस चालीस मुकदमे हो गए होंगे। भगवान का आशीर्वाद है आज भी एक हुआ है। और कई ऐसे भी लोग हैं जो अपने अस्त्र छुपा के रखे हैं, वो कह रहे पहले ये निपट लें फिर हम जाएंगे। मुझे तब भी बात थोड़ी समझ में आती, सारे मुकदमे के इच्छुक पक्षकार एक ही दिन हाई कोर्ट में मुकदमे ठोक देते, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पांच सौ जितना चाहते, हजार दो हजार वकील भी इंगेज होता उसमें, कम से कम एक बड़ी हियरिंग हो जाती। लेकिन ना, उससे भी ये खतरा है कि मामला जल्दी निपट सकता है, तो जल्दी निपटने में क्यों रखे? एक बार जाएंगे कि ये फला आरक्षण के नियम का पालन नहीं हुआ, दूसरी बार जाएंगे फला उस दूसरे आरक्षण का, तीसरी बार तीसरे का, चौथी बार चौथे का, पांचवी बार क्षैतिज आरक्षण होगा कि हॉरिजेंटल होगा कि वर्टिकल होगा। सारे आरक्षण के मुद्दे भी एक बार में नहीं जाएंगे अदालत में।
तो मैं तो भाई गाँव देहात का आदमी, मैं सिर्फ आज ये राय जानने आया हूँ कि क्या कोई ऐसा तरीका हम लोग खोज सकते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार का काम भी चलता रहे। पता है लोगों को, मेरे ख्याल से शायद पता होना चाहिए, उत्तर प्रदेश सरकार का एक दशक से ज्यादा समय बीत गया इसी अदालती लफड़ों के चलते, अधिकांश कर्मचारी संविदा पर आ चुका है। 15-16 लाख आदमी मेरे ख्याल से संविदा पर काम कर रहा होगा। स्थायी कर्मचारी तो बचे नहीं, क्योंकि रिटायर होता जा रहा, भर्ती तो किसी को होने नहीं। तो क्या हम प्रदेश संविदा पर ही चलाएँगे? और ये मुकदमे की लत अगर पीसीएस वाले में भी चली गई, भगवान का आशीर्वाद रहा तो जाने में कोई मुझे बहुत समय नहीं लगता, तो क्या हम एसडीएम भी संविदा पर रखेंगे, सिटी मजिस्ट्रेट संविदा पर रखेंगे, तहसीलदार संविदा पर रखेंगे? क्या हो भाई चलो भर्ती कैंप लगाओ, दस दस हजार रुपया सबको महीने में देंगे, एसडीएम बन जाओ, और 11 महीने की तनख्वाह देंगे, उसके बाद रिन्यू करेंगे। फिर ऐसे शासन चलाएँगे, ऐसे शासन चलाएँगे। मास्टर संविदा पर, प्रिंसिपल संविदा पर, बाबू संविदा पर, चपरासी संविदा पर, टेक्नीशियन संविदा पर, कंप्यूटर ऑपरेटर संविदा पर। मेरी भविष्यवाणी लिख लीजिए, यही कल्चर रहा तो मनोज मिश्रा और अनुराग भदौरिया, इसी उत्तर प्रदेश में हम लोग देखेंगे पुलिस भी संविदा पर आ जाएगी, वही स्थिति होगी। इसलिए आज मैं आया भाई एक बार समझ लूँ विद्वान लोगों से कि कोई रास्ता खोजेंगे कि नहीं।